जय माता दी। आज हम करने वाले हैं class 8 की बुक It So Happened का first chapter How the Camel Got His Hump. और अगर आप class 6 और सेवन्थ की दोनों बुक्स के वीडियोस देखना चाहते हैं, कोई चैप्टर देखना चाहते हैं या किसी को शेयर करना चाहते हैं, तो मैंने दोनों की प्लेलिस्ट बना रखी है class 6 एंड सेवन्थ की, वो भी आप देख सकते हो। अब class 8 की बात करते हैं। Class 8 का जो फर्स्ट चैप्टर है How the Camel Got His Hump, कि कैमल का जो हम्प है वो किस तरीके से हुआ, कैसे उन्हें मिला कैमल को। कि कैमल के ऊपर एक हम्प देखा है ना, बैक के ऊपर एक कुबड़ सा निकला हुआ होता है, मतलब थोड़ा सा लंप पार्ट, मतलब थोड़ा सा ऊंचा निकला हुआ, उसे हम्प कहते हैं। सो, ये जो एक फिक्शनल स्टोरी है और ये एब्रिज्ड है Rudyard Kipling की एक जो स्टोरी है उससे ही उसका मतलब शॉर्ट फॉर्म यहाँ पे समरी है। सो, शुरू करते हैं हमारा chapter. The world has just begun and the animals were working for humans. तो पार्ट 1 शुरू कर रहे हैं। इसमें वर्ल्ड अभी स्टार्ट हुआ है, मतलब कि दुनिया अभी शुरू हुई थी, बहुत मतलब पुरानी बात है। और एनिमल्स जो थे वो ह्यूमंस के लिए काम करते थे उस टाइम की बात है। There was one lazy animal that did nothing and said nothing but humph. यहाँ पे एक बहुत ही लेजी एनिमल रहा करता था। लेजी मतलब बहुत ही आलसी, जो कुछ नहीं करता था, कुछ नहीं बोलता था, सिर्फ और सिर्फ हम बोलता था और कुछ नहीं बोलता था। Even the clever jinn was at his wits end. यहाँ तक कि एक क्लेवर जिन, जो मतलब जिन कितने क्लेवर होते हैं, उसका भी सर घूम गया, मतलब कि वो भी इतना ज़्यादा परेशान हो गया इन सब चीज़ों के लिए। और फिर उसने क्या किया वो सब हम इस चैप्टर में देखेंगे। तो शुरू करते हैं chapter. In the beginning when the world was new and the animals were just beginning to work for man, there was a camel and he lived in the middle of the howling desert because he did not want to work. Beginning में जब वर्ल्ड, अ, शुरू ही हुआ था, दुनिया शुरू हुई थी, उस टाइम पे एनिमल्स जो थे वो मैन के लिए वर्क करते थे। उन्होंने मैन के लिए वर्क करना स्टार्ट ही किया था। उस टाइम की बात है, एक कैमल था। तो कैमल जो था वो कहाँ रहता था? लिव्ड इन हॉलिंग डेजर्ट, मतलब कि एकदम भयानक, अ, डेजर्ट, मतलब चारों तरफ डेजर्ट ही डेजर्ट था, मतलब बहुत ज़्यादा, अ, डेजर्ट वाले एरिया में रहता था। और वो इसलिए वहां पे रहता था क्योंकि उसे कुछ भी करना पसंद नहीं था, वो कुछ भी नहीं करना चाहता था। He ate sticks and thorns and prickles, and when anybody spoke to him, he just said hump, just hump and no more. और वो हमेशा वहाँ पे डेजर्ट में बैठा बैठा क्या खाता रहता था? कुछ स्टिक्स, कुछ थॉ-, थॉर्न्स, मतलब कुछ कांटे, कुछ ऐसे छोटी छोटी स्टिक्स, कुछ प्रिकल्स, ऐसे चुभने वाली चीजें, ऐसी चीजें खाता रहता था डेजर्ट में, जो डेजर्ट प्लांट होते हैं उनको। और वो अगर उसके, उसको कोई कुछ कहता था तो वो कुछ नहीं कहता था, सिर्फ और सिर्फ हम्प कहता था, जस्ट हम्प, नो मोर, उससे ज्यादा कुछ नहीं कहता था।
Presently the horse came to him on Monday morning when with a saddle on his back and said, Camel, oh camel, come out and trot like the uh, rest of us. तो अब क्या होता है कि जो हॉर्स होता है मतलब फ़र्स्ट डे होता है मंडे मॉर्निंग होती है वीक का फ़र्स्ट डे और वो जो हॉर्स है उसके बैक के ऊपर क्या लगी हुई है? सैडल मतलब काठी, जिसके ऊपर मतलब लेदर का कुछ ऐसा चीज़ सीट होती है जिसपे हम बैठते हैं। तो वो काठी लगी हुई है उसकी बैक पे और वो कहता है, कैमल, ओ कैमल की आओ और हमारी तरह ट्रॉट करो। मतलब हम जैसे दुलक्की मारते हैं मतलब कि चलते हैं, दौड़ते हैं, उस तरीके से तुम भी दौड़ो। तो कैमल क्या कहता है? हम। उसको तो सिर्फ़ एक ही वर्ड बोलना होता है, हम मतलब हमेशा वही बोलता है। तो said the camel and the horse went away and told the man. उस टाइम पे ये जो जो सारे एनिमल्स थे वो मैन के लिए वर्क करते थे। तो उसने जाके मैन को शिकायत कर दी कि कैमल तो सिर्फ़ हम बोल रहा है और कुछ भी नहीं बोल रहा है तो वो कहीं पे भी हिलता डुलता कहीं कुछ नहीं करता। Presently the dog came to him with a stick in his mouth and said और उसके बाद में एक डॉग आता है, उसके पास में उसके मुँह में एक स्टिक होती है और फिर उसे कहता है। तो यहाँ पे एक वर्ड लिखा हुआ है, जिन तो वो जिसे जिन्नी भी हम कहते हैं, जिन कहते हैं तो वो स्पिरिट होती है मतलब जिसके पास स्ट्रेंज पावर्स होती हैं। ओके तो सबको पता है जिन क्या होता है। सो, अब डॉग क्या कहेगा? अब पिक में आप देख रहे हो इस तरीके से डेजर्ट में ये जो है स्टिक्स वगैरह थॉर्न्स पिकल्स वगैरह खा रहा है कैमल और बैठा है आराम से और कुछ नहीं करता कोई आता है इससे बात करता है तो ये सिर्फ़ बोलता है हम्फ। अब प्रेजेंटली इसके पास में कौन है? Dog with a stick in its mouth. Okay camel oh camel. अब डॉग क्या कह रहा है? Camel oh camel and come and fetch and carry like the rest of us. कि है ना, आओ हमारी तरह मतलब इसी तरीके से काम करो जैसे हम लोग कर रहे हैं, इसी तरीके से कुछ लेकर आओ। हम said the camel and the dog went away and told the man. अब उसको डॉग को भी वो कहता है हम्प और फिर डॉग जो है वो वही करता है, मैन के पास जाता है और मैन को शिकायत कर देता है। Presently the ox came to him with the yoke on his neck and said, camel, oh camel, come and plough like the rest of us. अब ऑक्स आता है, ऑक्स ने क्या लगा रखा है अपनी नेक के ऊपर यॉक। यॉक होता है कि जिसको हम ऐसे कहते हैं ना, जैसे हल जोतते हैं तब नेक के पीछे आपने देखा होगा टीवी वगैरह में, पिक्स वगैरह में मोस्टली बैल ऐसे ही दिखाए जाते हैं कि हल वगैरह जोतते हैं तो उस, उसकी जो नेक के ऊपर यॉक लगाया जाता है जिससे कि वो जो हल होता है वो प्लग प्लग द फील्ड्स, मतलब फील्ड्स को प्लग करने के काम आता है, तो वो बैल से काम करवाते हैं तो उसके बैक पे नेक पे बैक साइड में यॉक लगाते हैं, तो वो लगा हुआ है उसके। और वो कैमल को कहता है कि कैमल ओ कैमल आओ और हमारी तरह खेतों को जोतो जैसे हम कर रहे हैं। मतलब सब अपना अपना काम करने के लिए कहते हैं कि हमारी तरह तुम भी काम करो। हम said the camel and the ox went away and told the man. वो सेम वही चीज कर रहा है। फिर उसने हम बोल, बोला और ऑक्स भी चला गया वहाँ से और उसने भी वही किया, आदमी से कह दिया वो जाकर। At the end of the day, the man called the horse and the dog and the ox together and said, three oh three, I am very sorry for you. कि जब दिन खत्म हुआ तो मैन ने बुलाया तीनों को, हॉर्स को भी, ऑक्स को भी और डॉग को भी, जैसा कि आप पिक में देख सकते हो। और वो कहता है कि थ्री ओ थ्री तुम्हारे लिए, मैं तुम तीनों के लिए बहुत सॉरी फील कर रहा हूँ, but that the hump thing in the desert can't work and he would have been here by now, so I am going to leave him alone and you must work double time to make up for it. अब कहता है वो जो हम्प थिंग है ना डेजर्ट में, जो हम्प बोल रहा है, बात बात पे हम्प बोलता है, तो उसे तो छोड़ो, वो तो यहाँ पे आएगा नहीं, आता तो वो अब तक आ चुका होता कि मतलब उसे ना तो यहाँ पे आना होता है, ना ये वो कुछ काम करता है, ना वो कुछ किसी से कहता है। तो एक काम करते हैं कि मैं उसे क्या करने जा रहा हूँ, अकेला छोड़ने जा रहा हूँ कि मतलब हम उसको कुछ भी काम के लिए नहीं कहेंगे बस, लेकिन तुम्हें उसकी जगह पे डबल काम करना पड़ेगा। अब वो काम नहीं करेगा तो कोई तो वो काम करेगा ही ना, और हमें सारा जो वर्क है उसको मेकअप करना पड़ेगा। That made the three very angry and they held a panchayat on the edge of the desert and the camel came chewing cud and laughed at them. अब क्या होता है कि उनको गुस्सा आता है तीनों को कि भाई ये तो कुछ करता नहीं है, पूरे टाइम पे डेजर्ट में बैठा रहता है, हम्प हम्प और कहता रहता है, और इसकी वजह से हमें ज्यादा काम करना पड़ेगा जैसा कि हमें उस मैन ने कहा है। सो वो जो उस पंचायत में बात कर रहे होते हैं जो उन्होंने डेजर्ट के किनारे पे रखी हुई होती है। अब कैमल भी वहाँ पे आता है और वो चीविंग करता हुआ, चीविंग कड का मतलब क्या होता है कि जो भी उसके वो होता है ना कि जो एनिमल्स होते हैं उनमें एक चीज़ पाई जाती है कि वो जल्दी जल्दी घास फूस जो भी होता है उसको स्वेलो कर लेते हैं, फिर बाद में जब भी, भी वो बैठ बैठे होते हैं रेस्टिंग टाइम में या फिर जब वो खा नहीं रहे होते हैं तो उस टाइम पे वो उसको वापस से मुँह में लेकर उसको चबाते हैं। ओके, तो इस तरीके से कट कर रहा होता है वो और उनके ऊपर हंस रहा होता है कि मतलब चबा रहा होता है अपना खाना और उन पे हंस रहा होता है। Then he said humph and went away again. वापस से वही करता है, वो हम्प बोलकर चला जाता है, मतलब वो कुछ नहीं करता। Presently there came along the jinn who was in charge of all deserts rolling in a cloud of dust. अब क्या है कि वहाँ पे आता है जिन। अब मतलब सब थक लिए हैं, अब जिन की बारी है क्योंकि वो इंचार्ज है, सारे सारे डेजर्ट का इंचार्ज है, इसलिए वो आता है। और वो कैसे आता है कि डस्ट का एकदम क्लाउड मतलब बादल सा होता है ना कि ऐसे साइक्लोन टाइप का, उसमें उसमें रोल होकर आता है। जैसे यहाँ पे आप पिक में देख सकते हो, dust of cloud of dust में यहाँ पर रोल होकर ये जो जिन है वो आता है। Djinn of all desert said the horse is it right for anyone to be idle तो वो क्या कहता है कि जिन ऑफ़ ऑल डेजर्ट्स ये अब हॉर्स जो है वो बात कर रहा है उससे कि ये सही है कि खाली बैठना बिल्कुल नकारा हूँ कि इस तरह कुछ भी नहीं करना, ये क्या सही चीज़ है? Certainly not said the djinn जिन ने कहा, नहीं, सही तो नहीं है। Well said the horse there a thing in the middle of your desert with a long neck and long legs and he hasn't done a stroke of work since Monday morning. He won't trot. अब क्या कह रहा है कि हॉर्स है, वो शिकायत कर रहा है कि लेकिन तुम्हारे तो डेजर्ट में है ऐसा एक जानवर। हॉर्स कहता है कि ऐसी थिंग है तुम्हारे मिडिल ऑफ़ द डेजर्ट में, जिसकी लंबी सी गर्दन है लंबे लंबे पैर हैं। तो वो किसकी बात कर रहा था? कैमल की बात कर रहा था कि वो कुछ भी नहीं करता, उसने एक स्ट्रोक ऑफ़ वर्क नहीं किया मतलब इतना सा चिन्नू सा भी काम नहीं किया है मंडे मॉर्निंग से मतलब कुछ भी नहीं किया है जब से मंडे मॉर्निंग हुई है कि मतलब वो ना दौड़ लगाता है, ना वो मतलब कुछ चलने का काम ही करता है, कुछ नहीं करता वो। Whew said the djinn whistling that's my camel. What does he say about it oh तो वो समझ जाता है, वो विस्लिंग करता हुआ कहता है ओ जो जिसकी तुम बात कर रहे हो वो मैं समझ गया, वो है ऊँट। तो कैमल ने कुछ भी नहीं किया तो इसके बारे में वो क्या कह रहा है? कि मतलब कुछ रीजन भी बता रहा होगा। तो he says humph and he won't plough said the ox ox अपना जो काम है वो बता रहा है कि वो प्लग भी नहीं करता, खेत भी नहीं जोतता और वो सिर्फ़ कहता है humph. Very good said the djinn I will hump him if you will kindly wait a minute अब वो कहता है कि अच्छा ये तो बहुत अच्छी बात है, अब मैं जाता हूँ, मैं उसका हम्प करवाता हूँ मतलब मैं उसे समझाता हूँ, उसको मैं लाइन पे लाता हूँ। तो अब जिन जा रहे हैं, क्या करते हैं? I will hump him का मतलब I will deal with him appropriately I will set him right कि मैं उसे ठीक करता हूँ। ओके अब देखते हैं कैसे ठीक करते हैं जिन। अब पार्ट टू में जो जिन है उनकी बात होंगी। यहाँ पे कुछ आ, आ, जो है मेन लाइंस लिखी हुई हैं जो हम इस पार्ट टू में पढ़ने जा रहे हैं। अब हम पार्ट टू स्टार्ट करते हैं। The djinn rolled himself in his dust cloak and took a walk across the desert and found the camel looking at his own reflection in a pool of water. अब जिन क्या है, वापस से खुद को डस्ट जैसे वो क्लाउड ऑफ़ डस्ट में खुद को रोल करता है ना, वैसे ही डस्ट क्लोक में खुद को रोल करते हुए वो डेजर्ट में ढूंढ रहा है कैमल को। लास्ट में उसने कैमल को कहाँ मिला कैमल, वो अपनी रिफ्लेक्शन देख रहा था पूल ऑफ़ वाटर में। तो पूल ऑफ़ वाटर के पास में मिलता है कि मतलब पानी है और उसमें अपनी रिफ्लेक्शन देख रहा है कैमल। तो जाकर जिन क्या कहता है, my friend said the djinn, what's this I hear of you you are doing no work. वो कहता है कि मेरे दोस्त, मैं ये क्या सुन रहा हूँ कि तुम कोई काम नहीं कर रहे हो। The djinn sat down, जिन बैठ जाता है। What's Sorry, with his chin in his hand while the camel looked at his own reflection in the pool of water. अब जिन क्या करता है कि अपने मतलब चिन के ऊपर ऐसे हाथ लगाकर, जैसा कि आप पिक में देख रहे हो, और कैमल जो है वो मतलब कंटिन्यूअसली अपनी रिफ्लेक्शन देख रहा है वाटर में, उसको कोई मतलब नहीं है, जिन विन से कोई बात नहीं कर रहा है, जिन वहां पे बैठा हुआ है। You have given the three extra work ever since Monday morning, all on account of your idleness, said the Jinn. कि हाँ तुम्हें तीन एक्स्ट्रा वर्क मिलेंगे, जो भी वर्क मिला था वो तुमने किया नहीं, मंडे मॉर्निंग से कुछ भी नहीं किया है, तीन दिन हो गए तुझे छुट्टी पे, और मतलब तुम एकदम खाली बैठे हो, तो तुम्हारे पास तो काफी एक्स्ट्रा वर्क हो गया है तीन दिन का। And he went on thinking with his chin in his hand, कि और वो वापस से वैसे ही उसी पोजीशन में अपने चिन पे हैंड को लगाकर उसी उसी तरीके से सोचते हुए वो वहां पे बैठे हैं और उनसे कह रहे हैं कि तुम्हारे पास तो काफी काम बचा हुआ है। तो ये सब क्या हो रहा है कि यहाँ पर ये जो कैमल है वो अपनी रिफ्लेक्शन देख रहा है और जिन है जो वेट कर रहा है, लेकिन यहाँ पे कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है। आगे देखते हैं, हम सेड the camel. अब कैमल ने फिर क्या किया, हम बोला। I shouldn't say this again if I were you, said the jinn. You might say it once too often. I want you to work. कि अगर जिन क्या कह रहा है, अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो मैं ये नहीं कहता, मतलब तुम तो बात बात पे हम कहते हो। हम है क्या है एक्चुअल में, हम का मतलब होता है कि डिसएग्री होना, कि डिससेटिस्फाई, कि मैं कोई चीज के लिए सहमत ना होना। Okay, H U M P H. और जो कैमल के ऊपर है वो हम्प होता है, H U M P. Okay, so वो हर बात पे डिसएग्री होता है, मतलब हर बात पे हम्प बोलता है, तो हम बोल देता है। तो जिन क्या कहता है कि मैं अगर तुम्हारी जगह होता तो मैं ये नहीं करता, मैं तो काम करता हूँ और कभी कभी ये वर्ड यूज करता मुझे, तो I want you to work, मैं चाहता हूँ कि तुम कुछ काम करो, ये क्या है बात बात पे हम बोलते रहते हो। And the camel said hump again, but no sooner had he said it than he saw his back that he was so proud of puffing up and puffing up into a great big hump. अब क्या होता है कि कैमल जैसे ही वापस से हम्प बोलता है, क्योंकि वो कुछ काम करता नहीं है, सिर्फ सबको हम्प एक वर्ड उसने रट रखा है तो वो वही वर्ड बोलता रहता है। सो उसने जैसे ही अब जब जिन ने उससे ये बात की कि तुम्हें काम करना चाहिए, तो उसने वापस से हम्प बोला। तो अब की बार जैसे ही उसने बोला वैसे ही जो जिस बैक को वो अपनी रिफ्लेक्शन को देख के इतना खुश हो रहा था, अब उस बैक जो है उसकी फूले जा रही है, पफिंग अप पफिंग अप, फूल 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 के, और वहां पे एक बड़ा सा हम्प बन गया है, ग्रेट बिग हम्प, मतलब एक कुबड़ निकल आई है उस पीठ पे, जिसको देखकर वो इतना प्राउड फील कर रहा था।
Do you see that said the Jinn that's your very own hump that you have brought up your very own self by not working. कि ये जो तुम देख रहे हो ना तुम्हारी पीठ पे जो है, ये जो तुम देख पा रहे हो ना, ये है कि ये तुम्हारा खुद का हम्प है। मतलब जो अभी तक तुम हम्प हम्प बोल रहे हो और काम नहीं कर रहे थे, ये तुम्हारी वजह से हुआ है और तुम्हारे हम्प की वजह से हुआ है। Today is Thursday and you have done no work since Monday when the work began now you are going to work. कि तुमने आज थर्सडे है और मंडे से तुमने कोई काम नहीं किया, मतलब तीन दिन, मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे कुछ भी काम नहीं किया और आज थर्सडे हो रहा है और तुम्हें अब क्या करना चाहिए, now you are going to work, अब तुम काम करने जाओगे। How can I said the camel with this hump on my back. अब तक तो वो वैसे ही काम नहीं कर रहा था, अब कैमल को बहाना मिल गया कि मैं इस हम्प के साथ में काम करूँगा कैसे। That that has a purpose said the Jinn, all because you miss those three days. तो जिन क्या कहता है कि ये जो हम्प मैंने दिया है इसका भी एक कारण है, तुमने तीन दिन से काम नहीं किया है ना, तुमने तीन दिन मिस किए हैं, जो अभी वो पहले भी बता रहा था कि तीन दिन का काम तुम्हारा पेंडिंग है। You will be able to work now for three days without eating because you can live on your hump and don't you ever say I never did anything for you. तो फिर वो क्या कहते हैं कि मतलब अब ये जो हम्प है इसकी वजह से तुम काम कर सकते हो तीन दिन तक बिना कुछ रुके हुए, क्योंकि बिना कुछ खाए हुए, क्योंकि जो हम्प होता है उसमें मोस्टली जो कैमल के जो बैक पे हम्प होता है वो किस लिए होता है, उसमें वो जो अपना फैट स्टोरेज करके रखता है कि मतलब उसमें वो जो अगर कुछ दिनों तक खाएगा और पिएगा नहीं तो भी उसका काम चल सकता है। तो अब तुम इस हम्प पे जिंदा रह सकते हो बिना कुछ खाए हुए और अपना काम कर सकते हो। और and don't you ever say I never did anything for you, और कभी मत ये कहना कि मैंने तुम्हारे लिए कुछ किया नहीं, मैंने तुम्हारे लिए बहुत कुछ कर दिया ये कि अब तुम्हें खाने की बार बार में और रुक कर, तो अब तुम कंटिन्यूसली वर्क कर सकते हो, ये मैंने तुम्हारे लिए इंतजाम कर दिया है जो हम में अब स्टोर हो जाता है सब कुछ फैट वगैरह, तो तुम काफी टाइम तक चल सकते हो इससे बिना खाए हुए। Come out of the desert and go to the three and behave. बाहर निकलो डेजर्ट से और उन तीनों के पास जाओ और बिहेव मतलब काम करो वहाँ पर और तमीज से पेश आओ। And the camel went away to join the three. अब जो कैमल है वो चला जाता है उन तीनों को ज्वाइन करने के लिए। And from that day to this the camel always wear a hump. We call it a hump now not to hurt his feeling, but he can never yet caught up with the three days that he missed in the beginning of the world, and he has never yet learned how to behave.
अब कैमल ने उन तीनों को ज्वाइन किया। उस दिन से कैमल के जो पीठ पे हम्प है, मतलब वो वो कुबड़ निकला हुआ है, अब उसे हम्प बोलते हैं, एच यू एम पी, वो H U M P H hump जो बोलता था, तो उसे हर्ट ना हो इसलिए हम उसे हम्प बोलते हैं। मतलब एच को हमने इसलिए हटा दिया कि उस कैमल की फीलिंग्स हर्ट ना हो। हम कैमल की फीलिंग्स का कितना ध्यान रखते हैं ना, और कैमल अब भी बिहेव करना नहीं सीखा है, और अब भी वो तीन दिन का जो काम उसने पीछे छोड़ा था ना, वो आज तक उसका कंप्लीट नहीं हुआ है। आज भी वो बेचारा स्टोर रखता है अपना फैट वगैरह हम में और काम में लगा रहता है। तो वो जो तीन दिन उसने मिस किए थे ना स्टार्टिंग के, वो अभी तक कवर अप नहीं हुए हैं उससे, और अभी भी उसे बिहेव करना नहीं सीखा है वो। सो, ये इतनी ब्यूटीफुल सी स्टोरी थी, मतलब इट्स नॉट एक्चुअल, एक्चुअल तो नहीं होगी ऑफ कोर्स, ये फिक्शनल स्टोरी है कि कैसे कैमल की पीठ के ऊपर वो कुबड़ आया है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ ज़रूर सीखने को हमें मिलती है कि हमें अपना काम करना चाहिए, एटलीस्ट हमें बिल्कुल खाली नहीं बैठना चाहिए। हमें जो काम हमारा जो हमें असाइन है, एटलीस्ट हमें उसके लिए खुद को तैयार रखना चाहिए और हमें वो टाइम टू टाइम करना चाहिए। और इसमें वो नहीं करते थे, इसलिए उनको मतलब एज हेल्प भी, भी उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होती थी कुबड़ की वजह से, लेकिन हाँ उसको वो स्टोर कर सकता है, लेकिन फिर भी उसके साथ में ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि वो अपना काम नहीं करता था, just sad hump. So it is all about it. Hope you like it. If you like it, please hit the thumbs up button. Please, please, please subscribe the channel. Put your views and suggestion in comment section. So thank you.